तो हेलो फ्रेंड्स, आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत करते हैं आपके अपने ही चैनल SMII पे। दोस्तों आइए इस वीडियो में फिर कवर कर लेते हैं Varanium क्लाउड लिमिटेड के स्टॉक को, क्योंकि इस स्टॉक में फिर आजकल बड़ी गिरावट चल रही है। इसके नतीजे भी आ चुके हैं, उनको भी हम कवर करके आपको बता चुके हैं कि कंपनी के नतीजों में कोई भी दिक्कत नहीं है, लेकिन फिर भी ये स्टॉक कंटिन्यूसली गिरता ही जा रहा है, गिरता ही जा रहा है। आज भी इस स्टॉक में 2% के राउंड गिरावट है। ये स्टॉक 118.70 की प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। तो कंटिन्यूसली इस स्टॉक में एक तरह से गिरावट ही देखने को मिली है, जिसके कारण भी हम समझने की कोशिश कर लेते हैं। क्योंकि दोस्तों पहले इस कंपनी के नतीजे आए थे, कंपनी के नतीजे में कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिली थी। कंपनी का प्रॉफिट और कंपनी का जो रेवेन्यू है वो बढ़ता ही दिखाई दे रहा है in the quarter three financial year 24। तो वहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं है, लेकिन फिर भी ये जो स्टॉक है नीचे गिर रहा है। इसके कारण जो है वो हम ढूंढने की कोशिश कर लेते हैं, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे कुछ भी फिक्स नहीं है। ऐसे नहीं है कि किसी कंपनी के नतीजे आ गए तो वो आज ही स्टॉक जो है वो चलना शुरू हो जाएगा। ऐसा स्टॉक मार्केट में कभी नहीं होता है, ये पहले आपको समझना है। कोई भी स्टॉक कब चलेगा ये आपको नहीं मालूम, क्योंकि ये सारा कुछ मार्केट सेंटिमेंट्स के अकॉर्डिंगली ही होता है। तो आइए इसको कवर कर लेते हैं। नए आए हो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस कर लें, इससे आपको हमारे आने वाले वीडियोज़ का जो नोटिफिकेशन है वो मिल जाएगा। सबसे पहले दोस्तों इसकी वैल्यूएशन समझो। इसकी जो पीई मल्टीपल्स है 5.87 की है, सेक्टर की पीई मल्टीपल जो है वो 36 की है। तो अभी भी ये जो स्टॉक है सेक्टर के मुकाबले सस्ता है और कंपनी की प्राइस टू बुक रेशो भी लो है, 3 के राउंड है। और यदि इसकी मार्केट कैप देखें 498 करोड़ के राउंड है और ईपीएस में 53% की ग्रोथ हो गई है on a year on year basis. Company का जो ईपीएस है वो 20 के राउंड है। तो कंपनी के Fundamentals Valuations में कोई भी दिक्कत नहीं है। Dividend यील्ड देखें तो 4.23% का है, लेकिन स्टॉक में आजकल बीरिश ट्रेंड चल रहा है। ये जो स्टॉक है कंटिन्यूसली नीचे ही गिरता दिखाई दे रहा है। तो आइए इसके shareholding को समझने की कोशिश कर लेते हैं। सबसे पहले इसके shareholding का पैटर्न हम आपको शो कर देते हैं दोस्तों कि लेटेस्ट जो दिसंबर क्वार्टर है उसमें कंपनी का जो shareholding पैटर्न है वो कैसा आया हुआ है, क्योंकि रेवेन्यू देख लो, कंपनी के नंबर जो है वो कंटिन्यूसली इंप्रूव ही होते दिखाई दे रहे हैं। अब यदि इसका shareholding को ध्यान से समझो दोस्तों, ये दिसंबर ये दिसंबर 22 से लेके और दिसंबर 23 तक का डाटा है। पहले देखो जो प्रमोटर की होल्डिंग थी 62.2 थी इन द दिसंबर 22। उसके बाद दोस्तों क्या हो गया कि मार्च 23 में जो shareholding थी प्रमोटर की, ये प्रमोटर की होल्डिंग हम आपको शो कर रहे हैं, यो भी हमारे पास डाटा शो हो रहा है। This is the promoter holding. एक मिनट हम आपको मार्क करके भी बता देते हैं ताकि आपको अच्छी तरह समझ आ जाए।
ये देखो, चलो हम जो है सितंबर 23 का डाटा जो है वो दिसंबर के साथ कंपेयर कर लेते हैं। पहले दोस्तों सितंबर में क्या हुआ ये आप समझो कि सितंबर में जो कंपनी के प्रमोटर थे उनकी होल्डिंग कांस्टेंट थी, लेकिन उनके जो प्लेज्ड शेयर्स थे वो कंटिन्यूसली बढ़ गए थे, बहुत ही सडनली इंक्रीज हो गए थे। लेकिन दोस्तों अब दिसंबर में क्या हो गया, उनके प्लेज्ड शेयर तो रिड्यूस हो गए हैं, लेकिन साथ के साथ कंपनी के जो shareholding पैटर्न है यहाँ पे नेगेटिव ट्रेंड है। आप देख सकते हो कंपनी के प्रमोटर की होल्डिंग बहुत ज़्यादा कम हो गई है, तो 63.19% से गिर के 36.38% हो गई है। तो ये सबसे बड़ी दिक्कत अभी इस स्टॉक में चल रही है, जिसके कारण फिर एक तरह से फियर एंड पैनिक का माहौल इस स्टॉक में बन चुका है। तो प्रमोटर ने अपने प्लेज शेयर जो है वो ज़रूर फ्री करवाए हैं, क्योंकि पहले प्लेज शेयर जो थे वो 63% से भी ऊपर थे, अब प्लेज शेयर तो रिड्यूस हो गए हैं। फिर हम आपको डाटा शो कर देते हैं। लेकिन दोस्तों जो कंपनी के प्रमोटर्स हैं उनकी होल्डिंग बहुत ही ज़्यादा कम हो रही है, तो इसीलिए ही लोगों में फिर एक तरह से फियर है, पैनिक है, क्या ये कंपनी फ्रॉड कर रही है, प्रमोटर अपना माल क्यों बेच रही हैं, ये सारा ही एक जो है वो समझने वाली बात है। कंपनी आईटी सेक्टर की कंपनी है, तो कंपनी के बिजनेस में कोई भी दिक्कत नहीं है, जैसे कि आपने पहले ही देखा है। तो आप देखो दोस्तों, promoter have unpledged 20.66% of shares in the last quarter. अब उनके जो प्लेज शेयर्स हैं 43.50% के हैं ऑफ द प्रमोटर होल्डिंग। लेकिन यदि प्रमोटर होल्डिंग देखें that has been reduce from 63.19% to 36.38%। और जो एफ I I's हैं उनकी होल्डिंग भी 1.45% से रिड्यूस होकर 0.11% हो गई है। ये अब आपको समझना है कि एफ I I's और प्रमोटर अब इस कंपनी में माल बेचते दिखाई दे रहे हैं। लेकिन दोस्तों इसके रिगार्डिंग कंपनी ने कुछ क्लैरिफिकेशन भी दी हुई है, आइए उसको पहले समझने की कोशिश कर लेते हैं। पहले कंपनी ने 22 को एक क्लैरिफिकेशन दी थी, दैट इज़ 22 जनवरी को एक क्लैरिफिकेशन दी थी, पहले उसको समझ लेते हैं, फिर इसका 23 को और 24 को भी एक डाटा आया हुआ है वो भी हम समझ लेते हैं। कंपनी ने अपने शेयर, shareholding के रिगार्डिंग कुछ क्लैरिफिकेशन दी हुई है। सबसे पहले हम निकालते हैं 22 की जो इनकी लेटर है, जो क्लैरिफिकेशन आई है। यहाँ पे देख सकते हो ये 22 जनवरी को कंपनी ने क्लैरिफिकेशन डाली है regarding the shareholding pattern for the December quarter. तो यहाँ पे देख सकते हो पहले ही कंपनी में बहुत ज़्यादा इंक्वायरीज आ रही हैं। इस कंपनी के जो शेयर होल्डर्स हैं वो कंपनीज को पूछ रहे हैं। In response to the several queries raised by the shareholders, we will like to clarify that the shareholding of the promoter has not reduced due to a sale of share. ये समझो पहले कि कंपनी के जो प्रमोटर्स हैं उन्होंने कोई भी शेयर सेल नहीं किया हुआ है। तो जो भी ये हो रहा है कि यहाँ पे जो डाटा चेंज हुआ है कि कंपनी के शेयर प्रमोटर की होल्डिंग कम हो रही है, There was an inadvertent error made by the RTA in the classification of the promoter group shares as the promoter group has shifted part of the shareholdings to the other holding accounts which have not yet been classified as a part of the promoter group. तो कुछ टेक्निकल एरर्स हुई हैं, इनएडवर्टेंट एरर हुई हैं, जिसके कारण जो प्रमोटर ग्रुप का शेयर्स है वो दूसरी होल्डिंग में जो है वो काउंट हो गया है। The only reduction is on the account of the dilution due to the issuance of the rights issue. ये समझो पहले, जो भी डिल्यूशन हुआ है कंपनी के शेयर होल्डर्स का, कंपनी के प्रमोटर की shareholding का, that is due to the issuance of the right share, जिसके कारण कुछ शेयर जो हैं वो प्रमोटर की होल्डिंग से कट करके और दूसरी की होल्डिंग में चले गए हैं। The same will be rectified and reported in the revised shareholding which will be filed for the March quarter. तो जो भी मार्च क्वार्टर की, हम्म, फाइल होगी, जो भी मार्च क्वार्टर के लिए shareholding पैटर्न आएगा, वहाँ पे ये जो गलती है वो रेक्टिफाई कर दी जाएगी। Further the promoters will also clarify this on the earnings call that will held soon for discussing the results of the quarter for the December. तो ये उन्होंने डाला था कि कंपनी ये जो गलती हुई है उसको जल्दी ही जो है वो क्लैरिफाई कर देगी, उसको जल्दी ही जो है वो सही कर देगी। तो इसके रिगार्डिंग जल्दी ही जो है वो कंपनी अपने shareholding पैटर्न का रिवीजन करेगी। तो यहाँ पे उसके बाद देखो ट्वेंटी थर्ड को एक और इनकी आ गई लेटर, ये स्टॉक एक्सचेंज को उन्होंने इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की है, revision in the shareholding pattern filed for the quarter. तो उन्होंने फिर क्या किया कि reference to the letter this this जो ट्वेंटी सेकेंड जनवरी को इन्होंने लेटर डाली थी उसके रिगार्डिंग जो एरर आई थी in the shareholding pattern for the quarter in the December, we hereby want to inform that there was an inadvertent error in the classification of the promoter group shares. So in consideration of the matter, we will file the revised shareholding pattern. तो इन्होंने फिर क्या किया कि स्टॉक एक्सचेंज को जो है वो revision of the shareholding pattern file कर दिया फॉर द दिसंबर क्वार्टर। उसके बाद फिर दोस्तों इन्होंने कहा कि ये जो मैटर है that will file the shareholding pattern by twenty ninth January two thousand twenty four, यानी कि आज के दिन तक ये कंपनी जो है वो अपना रिवाइज्ड जो पैटर्न है, shareholding पैटर्न है, वो करेगी, रिवीजन करेगी। उसके बाद ट्वेंटी फोर को एक और लेटर इसी के रिगार्डिंग आ रही है, conversion of the partly paid up equity shares to the fully paid up equity shares. तो यहाँ पे देख सकते हो इन्होंने फिर जो है एक रिवीजन का जो डाला हुआ है, जो कंपनी ने Bonus दिया था, जो भी इनकी जो आ, इन्होंने जो इक्विटी शेयर्स का कन्वर्जन करना था, जो पहले partly paid up equity shares है उनको fully paid up equity shares में जो है वो कन्वर्ट करना है, उसके रिगार्डिंग भी जो है वो अब ये लेटर डाल दी है, क्योंकि इन्होंने राइट इशू दिया था। यहाँ पे देख सकते हो इन दिस, उसके कारण क्या हुआ, कुछ प्रमोटर की होल्डिंग की चेंज आ गई, प्रमोटर का जो होल्डिंग थी वो चेंज हो गई, तो इसके रिगार्डिंग इन्होंने डाल दिया है। In this connection the rights issue committee authorised by the board at its meeting held today, that is twenty fourth January, approved the conversion of this much of equity shares.
In into the fully paid up equity share. जो भी दोस्तों इन्होंने करना था उसके रिगार्डिंग कंपनी ने डिसीजन ले लिया है। तो इसलिए दोस्तों अभी फियर में पैनिक में मत माल सेल करें, हम आपको यही कहेंगे कंपनी की तरफ से क्लैरिफिकेशन आने दें और जो लॉन्ग टर्म निवेशक हैं वो इस स्टॉक में बने रहें, क्योंकि लॉन्ग टर्म में कंपनी में कोई दिक्कत नहीं है। जो भी ये इशू हुआ है वो मार्च क्वार्टर में करेक्ट हो जाएगा। हाँ, शॉर्ट टर्म में अभी फियर तो रहेगा ही, लोगों में एक तरह से फियर है, पैनिक है, वो तो चलता ही रहेगा, लेकिन अभी तक कोई कंपनी के Fundamentals में या कंपनी के फाइनेंशियल रिपोर्ट में अभी तक कोई दिक्कत नहीं चल रही है। तो शॉर्ट टर्म में भी ज़रूर इस स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग आती रहेगी। यदि आप एक शॉर्ट टर्म निवेशक हो तो आप ज़रूर इसको एग्जिट कर सकते हो शॉर्ट कवरिंग में। जैसे ही इसमें कोई रिवर्सल आता है तो इसमें आप जो है एग्जिट कर सकते हो। हंड्रेड इसका लोअर support लेवल है, हंड्रेड लेवल टूटता है तो फिर इसमें बड़ा डाउनफॉल भी आ सकता है, इसलिए हंड्रेड के अराउंड सपोर्ट लो, स्टॉप लॉस लगा के शॉर्ट टर्म में ट्रेडिंग कर सकते हो।
पता है मैं कह रही हाँ जी।